अब राजस्थान की खबरें सिर्फ देखिए ही नहीं, पढ़िए भी हमारी वेबसाइट rajasthantak डॉट कॉम पर।
Bharatpur राज परिवार की पंद्रहवीं पीढ़ी अनिरुद्ध सिंह, जो कैबिनेट mantri vishvendra singh के पुत्र हैं, उनके एक ट्वीट ने विवाद खड़ा कर दिया है। अनिरुद्ध सिंह ने एक ट्वीट किया कुछ दिन पहले और सवालिया निशान उठाया कि Bharatpur राज परिवार का जो निकास है, उत्पत्ति है, वह करौली से है। इस ट्वीट के बाद जब ये विवाद उपजा तो विवाद बढ़ता गया। सोशल मीडिया पर तमाम तरह के कमेंट आने लगे और अनिरुद्ध के खिलाफ एक तरह से जाट समाज के जो युवा हैं, लोग हैं, एक तरह से उन्होंने बगावत शुरू कर दी। आज इस विवाद का जो खामियाजा है, जो पहुंच है, यात्रा है, वह आज एक महापंचायत तक जा पहुंची। पेंगौर के चामड़ माँ के मंदिर में पंचायत का जाट समाज के लोगों ने पंचायत की, उसमें भाग लिया। कहीं ना कहीं बताया जा रहा था कि अनिरुद्ध का जो ट्वीट है उसके खिलाफ जाट समाज में रोष है। ना केवल Bharatpur बल्कि राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली तक अनिरुद्ध के खिलाफ, उस ट्वीट के खिलाफ जाट समाज में रोष व्याप्त है। सवाल उठता है कि इतिहास के साथ छेड़छाड़ करना, इतिहास के साथ छेड़छाड़ पहले बॉलीवुड में भी कई बार सामने आई ही, चाहे पद्मावत मूवी को लेकर हो, चाहे पानीपत मूवी को लेकर हो। सवाल ये उठता है कि जो ऐतिहासिक चीज़ है, जो इतिहास है, उसके जो तथ्य हैं, उसकी जो परिकल्पना है, उस पर विवाद जब खड़ा होता है जब आप उस पर गैर जायज़ तरीके से सवाल उठाते हैं, और वह सवाल जब आप उठाते हैं बगैर पुष्टि किए, बगैर जांच किए, बगैर तथ्य सबूत के, तो विवाद खड़ा होना एक स्वाभाविक सी बात है। लोग आरोप लगा रहे हैं कि अनिरुद्ध सिंह का भविष्य बहुत उज्जवल है और उनका एक गुड लक है कि उन्होंने राज परिवार में जन्म लिया, लेकिन उनकी जो सोशल मीडिया पर जो ट्वीट डालने की एक आदत है वह कभी-कभी एक विवाद खड़ा कर देती है। समझना ज़रूर चाहिए कि ऐसे जो विवाद हैं, जो इतिहास की चीज़ हैं, उनको छेड़छाड़ ना की जाए, उन पर कोई सवाल या निशान उठाने की नहीं कोशिश की जानी चाहिए। Bharatpur की जहाँ तक बात करें, Bharatpur रियासत की चौदह पीढ़ियों ने यहाँ राज किया और यहाँ के राजा एक किसान की तरह रहे। और जो अनिरुद्ध सिंह ने ट्वीट करके Bharatpur राज परिवार की जो निकास है, उत्पत्ति वो करौली से बताई है, तो उसके लिए सबसे बड़ा और उसके जो उत्पत्ति बताई अनिरुद्ध सिंह ने एक हवाला भी दिया, अंग्रेजी अफसर द्वारा, अंग्रेजी एक इतिहासकार द्वारा लिखा गया एक इतिहास का एक पन्ना था, जिसके आधार पर अनिरुद्ध सिंह ने वह ट्वीट किया और ये दावा किया कि Bharatpur राज परिवार का जो निकास है वह करौली से है।
लेकिन अंग्रेज़ इतिहासकार क्या लिख कर गया, उससे ज़्यादा बेहतर है कि Bharatpur लोहागढ़ किले के अंदर एक जवाहर बुर्ज स्थित है, जिसमें सभी राजाओं की ऊपर से नीचे तक वंशावली लिखी हुई है। वह उससे बड़ा इतिहास शायद कोई भी नहीं है। उस इतिहास को पढ़ लेना भी हर किसी के लिए बहुत ज़रूरी है, खासकर उन लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। इतिहास को पढ़ना, जवाहर बुर्ज पर जो लिखा है, जो समझ नहीं पाते और जो ट्वीट या सोशल मीडिया पर कोई भी इंसान अगर टिप्पणी करता है इतिहास पर, तो सबसे पहले जवाहर बुर्ज पर लिखे हुए उन वंशावली को पढ़ लेना चाहिए। अब सवाल उठता है कि अंग्रेज इतिहासकार लिख कर के गया, उस पर उसी के उसी को बेस बनाते हुए युवराज ने ये ट्वीट किया और सबूत के तौर पर यह पेश किया कि अंग्रेज इतिहासकार ने यह सबूत पेश किया था, यह लिख कर गए थे। सवाल उठता है कि जो भी इतिहासकार होता है, जो इतिहास लिखता है, इतिहास लिखने वाला तो इंसान ही होता है और इंसान की फितरत इंसानियत के हिसाब से अलग-अलग होती हैं। जब कोई इंसान इतिहास किसी चीज़ का लिखता है तो वो बैलेंस कितना करता है ये बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि वह कहीं ना कहीं एक मानसिक प्रवृत्ति होती है हर इंसान की कि किसी तरफ झुकाव कर देता है वो और किसी तरफ उठाव कर देता है, संतुलन शायद नहीं बना पाता। यही वजह है कि इतिहास में कई सारी इत-, उस इतिहास को लेकर विवाद भी समय-समय पर उपजते हैं, क्योंकि एक इतिहासकार ने एक मुद्दे को इस तरह से प्रेषित किया, दूसरे इतिहासकार ने उसी मुद्दे को दूसरे हिसाब से प्रेषित कर दिया था। जहाँ तक अंग्रेज इतिहासकार की बात है तो सबसे पहले यह जानना होगा कि अंग्रेज़ों ने कई बार Bharatpur लोहागढ़ किले पर आक्रमण करने की कोशिश की, करीब तेरह बार, लेकिन हर बार अंग्रेज़ों को मुंह की खानी पड़ी और यहाँ से भागना पड़ा था, पिट करके भागना पड़ा था। और जो बताया जा रहा है कि अटलबंद गेट की तरफ से एक बार लॉर्ड लेक जो अंग्रेजी अफसर थे, उनके नेतृत्व में अंग्रेजी सेना ने यहाँ पे आक्रमण किया था, उनको मुंह की कहानी पड़ी थी, करीब तीन हज़ार से ज़्यादा अंग्रेजी सैनिक उसमें मारे गए थे। और लॉर्ड लेक की जो हमने सुना है, जो जानकार हैं, इतिहासकार हैं, विशेषज्ञ, उनका जो कहना है कि लॉर्ड लेक जो अंग्रेजी अफसर थे, उन्होंने इतिहास में लिखा है, जो गजेटियर में आज भी इंग्लैंड की लाइब्रेरी में रखा हुआ है, उसमें वो लॉर्ड लेक लिख कर के जाते हैं कि हमने जब लोहागढ़ किले पर आक्रमण किया, हमारी तोपों से जब हम गोला दांग रहे थे किले की तरफ, तो आश्चर्य की बात है, एक ऐसी शक्ति थी लोहागढ़ किले के ऊपर चारों तरफ एक ऐसी प्रतिमा थी जो चक्र चल रहा था लोहागढ़ किले के ऊपर, और हमारे जो तोपों के गोले थे वो उस चक्र में जाके समाहित हो जाते थे और ख़त्म हो जाते थे। और यही नतीजा था कि लोहागढ़ किले की एक ईंट को भी हम नुकसान नहीं पहुंचा सके थे। एक अंग्रेजी अफसर जो इतिहासकार था और जो सैनिक भी था और लीडर भी था, वो इस तरह से गजेटियर में लिख के जाता है।
तो इसका मतलब क्या समझा जाए? इसका मतलब यही है कि कहीं ना कहीं Bharatpur राज परिवार गिरिराज महाराज कृष्ण के भक्त रहे हैं, उनकी पूजा करते रहे हैं और यही बताया जाता है इतिहासकारों के द्वारा कि भगवान कृष्ण की यहाँ एक आस्था रही है, भगवान कृष्ण की यहाँ कृपा रही है लोहागढ़ किले पर और यही वजह रहा कि लोहागढ़ किला हमेशा अजय रहा, जिसे कभी कोई जीत नहीं पाया। जिसने कोशिश आक्रमण करने की, की, की कोशिश की उसको मुंह की खानी पड़ी और यहाँ से पिट के वापस भागना पड़ा था, अपनी जान बचा के भागना पड़ा था। तो महाराजा vishvendra singh, आज वहाँ पंचायत हुई है, वहाँ पे महाराजा vishvendra singh ने भी फ़ोन करके पंचायत के जो सदस्य हैं उनको कहा है और उन्होंने बताया है कि अनिरुद्ध सिंह ने जो ट्वीट किया है इतिहास को लेकर, राजवंश को लेकर, वह आधी अधूरी जानकारी थी। अनिरुद्ध सिंह को पूरी जानकारी नहीं थी और पूरी जानकारी होने के बावजूद ही किसी भी तरह का बयान, स्टेटमेंट या ट्वीट करना बेहद ज़रूरी होता है। आधी अधूरी जानकारी अगर आप ट्वीट करते हैं या बयान देते हैं तो वह विवाद का रूप ले लेता है। महाराजा vishvendra singh ने यह भी बयान दिया है, जो बताया पंचायत में सदस्यों को, कि Bharatpur राज परिवार जो हैं, जाट जो हैं, ये सारे जो जाट हैं वह जाट कृष्ण भगवान के वंशज हैं और उनकी ही पूजा करते आए हैं, वहाँ से ही इनका निकास है। देखिए, बहुत सिंपल सी बात है, इतिहास में क्या हुआ, इतिहास और भूगर्भ ये दो ऐसी चीज़ हैं जिनको आप जितना खोदोगे, जितना इसके अंदर घुसोगे, उसका अंत आप नहीं ले पाओगे। और यही वजह है कि जहाँ तक आप घुसते हो वहाँ तक की जानकारी आप ले लेते हो। इसके लिए बहुत बड़े अध्ययन की और मनन की ज़रूरत होती है, तब जा कर के जो फैक्ट्स हैं वो क्लियर होते हैं। लेकिन इस तरह से जो बया, बयान आता है या ट्वीट होता है जो आधा अधूरा होता है, वह विवाद का रूप धारण कर लेता है। Bharatpur रियासत की जहाँ तक बात है, यह जाट रियासत रही है, इतिहासकार भी लिख करके गए हैं। जवाहर बुर्ज पर वंशावली लिखी हुई है जो जवाहर सिंह, महाराजा जवाहर सिंह ने बनवाया था, जो बताया जाता है। और यहाँ के जो राजा हैं वो किसान के रूप में रहे, कभी शोषण किसी का नहीं किया, हर किसी की रक्षा की, दीन दुखियों की रक्षा की, दलितों की रक्षा की, बहन बेटियों की इन्होंने हमेशा रक्षा की। और यही नती कारण था कि दिल्ली पर अगर आक्रमण महाराजा सूरजमल ने किया तो उसकी भी देन यही थी कि एक हिंदू लड़की को दिल्ली के बादशाह ने कैद कर लिया था, उससे शादी करना चाह रहा था, जबकि वो शादी करना नहीं चाहती थी, क्योंकि वो कहती थी कि मैं हिंदू हूँ और आप मुस्लिम हो, अलग धर्म में हमारा कोई शादी विवाह नहीं हो सकता। लेकिन बलपूर्वक वो बादशाह करना चाहता था और यही कारण था कि उस हिंदू बेटी की रक्षा के लिए महाराजा सूरजमल ने दिल्ली पर आक्रमण किया था और जिसको फतेह भी कर लिया था। बाद में फिर महाराजा जवाहर सिंह ने उसको फतेह किया था।
तो Bharatpur इतिहास की बहुत ही ज़्यादा रोचक कहानियाँ हैं। इतिहास में बहुत कुछ अच्छा अगर आप पढ़ोगे तो काफ़ी रोचक जानकारी मिलेंगी। और यहाँ पहली बार ऐसा देखने को मिलेगा जब यहाँ के सभी राजा हमेशा प्रजा की रक्षा करते रहे, दलितों की। यहाँ सेकुलर था, सभी जातियों का संगम था, सभी जातियों को आदर और सम्मान के हिसाब से ही रखा जाता था, उनकी सुरक्षा की जाती थी, कोई भेदभाव यहाँ पे नहीं होता था। और इतना मुकाम हासिल करने के बाद अगर उसी वंशज की, महाराजा सूरजमल की अगर पंद्रहवीं पीढ़ी उनके ही निकास, उनकी ही उत्पत्ति पर सवालिया निशान उठाए ट्वीट के जरिए, तो जाहिर सी बात है जाट समाज में रोष पैदा होना एक स्वाभाविक सी बात है। हालांकि महाराजा vishvendra singh ने, जो अनिरुद्ध सिंह के पिता हैं, कैबिनेट मंत्री हैं, उन्होंने इस पर पटापेच किया है और कहा है कि जाट कृष्ण भगवान के वंशज हैं और अनिरुद्ध सिंह ने जो ट्वीट किया है वह आधी अधूरी जानकारी का नतीजा है। और लोग कह रहे हैं कि अनिरुद्ध सिंह हो या कोई अन्य व्यक्ति हो, बगैर तथ्य और प्रमाण के किसी भी इतिहास पर या किसी भी जाति पर सवालिया निशान उठाना बहुत गलत चीज़ है, जिससे विवाद बढ़ सकता है और यह विवाद एक विकराल रूप भी धारण कर सकता है। इस तरह से, इसलिए इस तरह की विवादित चीज़ों से हमेशा बचने की कोशिश की जानी चाहिए। सवाल ये भी है, यह वही बात अनिरुद्ध सिंह ने की है कि पृथ्वी पर अंडा पहले आया या मुर्गी पहले आई। ये कुछ ऐसी अतार्किक बातें हैं जिनका, जिनका पता शायद आज तक कोई नहीं लगा पाया और वह प्रकृति ही समझती है, भगवान ही समझता है। इसलिए जो अनसुलझी बातें हैं उनमें ज़्यादा घुसने की, और अगर आपको जानकारी नहीं है उन अनसुलझी बातों का, तो उस पर, उसको लेकर किसी भी तरह का बयान, स्टेटमेंट या ट्वीट या सोशल माध्यम से कोई भी टिप्पणी करना शायद किसी भी समाज के लिए अच्छा नहीं होता है और यही कारण है कि विवाद उत्पन्न हो जाते हैं।